चलो आगे बढ़ते हैं। जैसा कि हम limiting reagent और stoichiometry पढ़ चुके हैं, उसी से ही कनेक्टेड टॉपिक होता है percentage yield and percentage purity. तो percentageyield हम सबसे पहले डिस्कस करने जा रहे हैं आज, ठीक है। तो percentageyield क्या होता है, ध्यान से देखना जरा। अगर percentageyield को डिफाइन किया जाए तो percentageyield को हम ऐसे बोलते हैं, देखो percentageyield किसी भी रिएक्शन के लिए percentageyield क्या होता है, ये होता है actual yield, actual yield upon theoretical yield, theoretical yield. अब ये यील्ड का मतलब क्या है, यील्ड को हम इन टर्म्स ऑफ मोल्स भी लिख सकते हैं और वेट भी लिख सकते हैं। मतलब एक्चुअल मोल्स, एक्चुअल मोल्स ये आपको क्वेश्चन में गिवन होते हैं, अपॉन थ्योरेटिकल मोल्स ये आप निकालते हो क्वेश्चन में, ठीक है, थ्योरेटिकल मोल्स या मास के फॉर्म में लिखोगे, क्या लिखोगे, actual mass, actual mass upon theoretical mass, मतलब मोल के टर्म में भी लिख सकते हो और वेट के टर्म में भी लिख सकते हो, ठीक है। और ये हम किसका लिखते हैं, ये मोल्स किसके लिख रहे हैं, प्रोडक्ट के, ठीक है। इंटू हंड्रेड कर दूं मैं यहां पर, है ना, सभी जगह इंटू हंड्रेड कर लो परसेंटेज के लिए, इंटू हंड्रेड, ठीक है। और जो भी हम यील्ड निकालते हैं वो हम प्रोडक्ट के मोल या प्रोडक्ट के मास से निकालते हैं। ये क्या है, actual moles of product, theoretical moles of product, ये गिवन होंगे, ये गिवन होंगे एक्चुअल और थ्योरेटिकल निकालने होंगे, ठीक है। Actual mass of product, theoretical mass of product, ये हम निकालेंगे और एक्चुअल आपको गिवन होगा। और ऑब्वियसली परसेंटेज सौ से अंदर ही आता है मोस्ट ऑफ द एग्जांपल्स में, तो ऊपर वाली वैल्यू कम रहेगी और नीचे वाली बड़ी रहेगी। अब मेन चीज आती है कि percentageyield का मतलब क्या है किसी भी रिएक्शन के लिए। बहुत ही आसान अगर शब्दों में समझें तो ऐसा है, जैसे मान लो आपने बोला पापा से कि पापा मुझे सौ रुपए चाहिए, ठीक है, तो पापा ने आपको सौ रुपए की बजाय पचास पकड़ा दिए, ऐसा होता ही है सबके साथ, है ना। तो आपने बोला पापा सौ रुपए दो, पापा ने बोला नहीं बेटा पचास पकड़ो। तो आपका जो एक्सपेक्टेशन था वो क्या था, सौ था, लेकिन पापा ने दे कितने दिए, पचास। तो यील्ड कितनी हो गई, फिफ्टी डिवाइडेड बाय हंड्रेड, मतलब वन बाई टू। चाहिए सौ थे, मिले पचास। वही वाला खेल यहां पर है, रिएक्शन में कितना चाहिए और मिला कितना, समझ रहे हो बात को? बहुत इजी एग्जांपल से समझा दिया मैंने, फिर से सुन लो एक बार। आपने पापा से सौ रुपए मांगे थे, लेकिन उन्होंने आपको पचास रुपए दे दिए, मतलब वन बाई टू हो गई यील्ड, मतलब फिफ्टी परसेंट। हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दोगे ना परसेंटेज के लिए। सेम वही कहानी रिएक्शंस में होती है कि हमें एक्सपेक्टेड कितना है और एक्चुअल में मिल कितना रहा है। एक्चुअल मतलब जो मिलता है वो आपको क्वेश्चन में गिवन होता है, और आपका एक्सपेक्टेड वो आप निकालते हो क्वेश्चन से। कैसे करना है, पहली बात तो मैंने आपको जब limiting reagent और stoichiometry समझाया था तो बहुत ज्यादा जोर देकर समझाया था कि आपको जब रिएक्टेंट में दोनों चीजों के बारे में इंफॉर्मेशन हो तो limiting reagent से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, और अगर एक के बारे में इंफॉर्मेशन हो तो stoichiometry से। तो अब मुझे मास ऑफ प्रोडक्ट या मोल्स ऑफ प्रोडक्ट निकालने तो उसके दो तरीके होते हैं, या तो एलआर limiting reagent या stoichiometry. तो एक क्वेश्चन मैंने एलआर वाला लिया है, एक stoichiometry, तो दोनों टाइप के क्वेश्चन कवर हो जाएंगे आपके। ध्यान से देखना जरा, इधर आ जाओ। क्या बोलना है, इनिशियल दो mole of each A and B are taken and point five moles of A B two, A B two नहीं, यहां करेक्शन कर लो, ए टू बी टू होगा ये, रिएक्शन नहीं दे रखी, यहां पे रिएक्शन लिख देता हूं, two A, two A plus two B, इससे बन रहा है ए टू बी टू, ठीक है। रिएक्शन भी गिवन थी, मैं भूल गया था लिखना, आप लिख लेना। तो two A plus two B से क्या बन रहा है, ए टू बी टू बन रहा है, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ कितने मोल दे रखे हैं आपको स्टार्टिंग में, दो मोल इसके, दो मोल इसके, ये क्या है इनिशियल मोल। अब मोल्स आफ्टर रिएक्शन कैसे निकालते हो, limiting reagent लगा के, बताओ जरा, बहुत अच्छे से सीखा था हमने लास्ट लेक्चर में। मोल्स आफ्टर रिएक्शन कैसे निकलते हैं, ध्यान से देखना, टू डिवाइडेड बाय कॉफिशिएंट, ठीक है, टू डिवाइडेड बाय कॉफिशिएंट, तो ये कितना वन और ये वन, कौन छोटा, दोनों ही बराबर हैं तो दोनों एल आर हो गए, तो ये खत्म, ये खत्म। ऐसा जरूरी नहीं कि दोनों ही एल आर हो, कोई एक भी एल आर हो सकता है, और भी क्वेश्चन जवाब करोगे तो कोई दिक्कत नहीं। जो छोटा है उसको वहां भेज दो, छोटा कौन था वन, तो उसको वहां भेज दिया। मतलब जब दो मोल ए दो मोल बी के साथ रिएक्शन करेगा तो थ्योरेटिकली अकॉर्डिंग टू रिएक्शन आपको कितने मोल मिल रहे हैं, वन मिल रहे हैं। तो अब आप percentageyield कैसे लिखोगे, percentageyield is equal to actual कितना है वो आपको क्वेश्चन में गिवन रहेगा, देखो क्या दिया है पॉइंट फाइव मोल्स, ठीक है, पॉइंट फाइव मोल्स एक्चुअल है और थ्योरेटिकली कितना निकाला वन इंटू हंड्रेड, मतलब कितना आ गया ये फिफ्टी परसेंट आ गया इसका यील्ड। समझ गए बात को, बहुत इजी है, एक बार फिर से सुन लो। हम रिएक्शन से थ्योरेटिकल मोल्स या थ्योरेटिकल मास, कभी मास भी आ जाए तो निकाल लेना, थ्योरेटिकल मोल्स या थ्योरेटिकल मास निकालते हैं और एक्चुअल आपको क्वेश्चन में गिवन होते हैं। जो छोटी वैल्यू है वो ऊपर रखो, बड़ी वाली नीचे रखो और बस सॉल्व कर लो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, एक stoichiometry से रिलेट करके भी कर लेते हैं। क्या, ऑन हीटिंग CaCO3, यहां भी रिएक्शन नहीं लिखी है वो भी लिख लो। CaCO3 को जब हीट करते हैं तो बनता है CaO plus CO2, CO2 होता है गैस और CaO solid जिसको रेजिड्यू बोलते हैं, ठीक है, ये भी सॉलिड जो बनता है गैस के अलावा वो रेजिड्यू बोला जाता है, ठीक। On heating 50 gram CaCO3, 20 gram residue was obtain. तो ये जो 20 ग्राम दे रखा है ना, ये एक्चुअल दे रखा है, ये क्या है, ये एक्चुअल मास है, एक्चुअल मास। थ्योरेटिकल मास आप निकाल लो अकॉर्डिंग टू रिएक्शन। चलो stoichiometry पढ़ के बताओ फटाफट से, क्या बोलोगे CaCO3 के लिए। मैं बोलूंगा 100 ग्राम से सीओ कितना बनेगा? 56 बनेगा ना, 40 प्लस 16, ठीक है। तो सीओ कितना बना? 56 ग्राम बना। ये अकॉर्डिंग टू रिएक्शन हम पढ़ते हैं, पहले याद करो stoichiometry. देखो बहुत अच्छी बात बता रहा हूं मैं, stoichiometry का पुराना जो लेक्चर था ना वो देख के आओ, फिर ये यहां पर आना, डायरेक्ट यहां मत आ जाना। इसका जो पहले वाला लेक्चर है लेक्चर नंबर 2, वो देख लो पहले stoichiometry के क्वेश्चन कैसे करते, तब आना यहां पर, नहीं तो सब ऊपर से निकलने लगेगा आपके, है ना। CaCO3 से CO plus CO2 बन रहा है, ध्यान से देखना आप, इसके 100 ग्राम से इसका 56 ग्राम अकॉर्डिंग टू रिएक्शन। अब 50 ग्राम से कितना बनेगा, तो 2 से डिवाइड कर दो ना सीधे, तो 50 ग्राम से कितना बनेगा, 2 से डिवाइड करा 28 ग्राम बनेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन वाली वैल्यू पुट कर दी। अब ये जो 28 ग्राम बना CaO, ये क्या है? ये थ्योरेटिकल मास है। क्या है ये? थ्योरेटिकल मास है। अब क्या करते हो, एक्चुअल ऊपर थ्योरेटिकल नीचे, और आंसर की प्राप्ति देखो, percentageyield हो जाएगा 20 डिवाइडेड बाय 28 इंटू 100। थोड़ा थोड़ा सॉल्व कर लो, 4 से डिवाइड कर दो 5, ये आप अपने हिसाब से कर सकते हो। पाँच सौ बाई सात कितना हो जाएगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, वन सेवन वन जा one point two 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 four, सही ना, <clears throat> सेवन वन तीन सात चार परसेंट। देखो ऐसा आएगा। इसका मतलब क्या हुआ, जब कभी भी आप percentageyield के क्वेश्चन करोगे तो आपको limiting reagent के बारे में पता होना चाहिए और stoichiometry के बारे में पता होना चाहिए, तब जाके ये टॉपिक आपको समझ में आएगा। अगर आप डायरेक्ट ये टॉपिक देख रहे हो तो मैं एक्सपेक्ट करता हूं आपसे कि stoichiometry limiting reagent आपको आता है, और अगर आपको वो नहीं आता है तो इसके पहले वाला लेक्चर नंबर 2 जरूर देखें, फिर यहां पर आए, तब जाके ये चीजें क्लियर समझ में आएंगी। क्योंकि ये मैंने क्या लिख दिया, आप डायरेक्ट देखोगे तो नहीं आएगा अगर आपको पहले से stoichiometry नहीं आता है तो। इसलिए जो मैंने पहले सिखाया है, बहुत सारे क्वेश्चन सिखाए थे कैसे stoichiometry लगाते हैं और कैसे limiting reagent लगाते हैं, तब जाके आप ये का ये टॉपिक बहुत आसान है। खैर ये कुछ ज्यादा इसमें है नहीं, बस लिमिटिंग और स्टोइको का आइडिया होगा तो काम हो जाएगा, ठीक है। चलो नोट करो, फिर percentagepurity के बारे में समझते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अब सेकंड टॉपिक इसका percentageyield तो एक पढ़ लिया, दूसरा है percentagepurity. इसको भी ध्यान से समझ लो क्या होता है। Percentagepurity हम क्या करते हैं, किसी पर्टिकुलर कंपाउंड के लिए लिखते हैं percentagepurity. तो ये क्या होता है, percentagepurity is equal to होता है mass of, mass of pure compound, mass of pure compound in sample, in sample divided by, divided by total mass of, total mass of impure sample, impure Sample into hundred percentage के लिए। अब एक्चुअल में ये सैंपल क्या होता है, बहुत ध्यान से सुनना जो मैं बोल रहा हूं। कभी भी आपके पास लिखा हो क्या सैंपल, तो सैंपल का मतलब क्या होता है? सैंपल का मतलब होता है कोई पर्टिकुलर कंपाउंड प्रेजेंट होगा, मतलब कंपाउंड रहेगा और उसके साथ कुछ इंप्योरिटीज रहेंगी। कंपाउंड रहेगा और क्या रहेगा? इंप्योरिटीज रहेंगी। तो कंपाउंड प्लस इंप्योरिटी को हम बोलते हैं क्या? सैंपल बोलते हैं। मान लो अगर आपके सामने लिखा है कि 100 ग्राम सैंपल ऑफ H2SO4, तो इसका मतलब ये मत समझ लेना कि H2SO4 100 ग्राम है। इसका मतलब ये है कि H2SO4 plus impurities 100 ग्राम है। H2SO4 100 से कम होगा, ये ध्यान रखना हमेशा। ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है mole concept में, सैंपल। कभी भी क्वेश्चन में सैंपल लिखा होगा तो ये ध्यान रखना है कि सैंपल मतलब कंपाउंड नहीं होता, सैंपल का मतलब बेटा कंपाउंड प्लस इंप्योरिटीज होती हैं, ये ध्यान रखना। और आसान शब्दों में समझाता हूं आपको, जैसे मान लो आपके घर पे रिश्तेदार आए, ठीक है, रिश्तेदार आते तो कोल्ड ड्रिंक तो पीते ही हैं। आपके पापा ने बोला जाओ बेटा कोल्ड ड्रिंक ले आओ, तो आप गए मार्केट से दो लीटर की कोल्ड ड्रिंक ले आए। तो जो आप दो लीटर की कोल्ड ड्रिंक लाए हो तो एक्चुअल में वो दो लीटर का मटेरियल थोड़ी है जो आप यूज कर रहे हो, बॉटल थोड़ी खा लोगे भाई, कोल्ड ड्रिंक ही तो पियोगे ना, बॉटल तो खाली चली गई ना। इसका मतलब उस दो लीटर की कोल्ड ड्रिंक की बॉटल में जो यूजफुल मटेरियल है वो कितना है, वो दो से तो कम ही रहेगा ना, क्योंकि नेट वेट जो है वो दो लीटर है। उसको जब उठा के देखोगे कोल्ड ड्रिंक की बॉटल को, अगर वो अपन दो लीटर मान लें तो जो यूजफुल मटेरियल है वो तो दो से कम है ना, बाकी तो प्लास्टिक की बॉटल है, है ना। इसका मतलब क्या है, जो सैंपल होता है उसमें कंपाउंड प्लस इंप्योरिटीज होती हैं, मतलब ये प्योर होता है उसके साथ में इंप्योरिटीज हो जाती हैं, तो ओवरऑल जो है वो इंप्योर हो जाएगा। ठीक है, चलो अब क्वेश्चन कैसे करना है, ये वाली चीज ना, total mass of impure sample, ये क्वेश्चन में गिवन रहेगा। आपका काम क्या है, mass of pure compound in sample निकालना, और वो आप रिएक्शन से निकाल सकते हो या क्वेश्चन में भी गिवन हो सकता है। जैसे एक इस टाइप का क्वेश्चन देखने को मिलेगा, देखो क्या कर रहा हूं मैं, अब 150 ग्राम ऑफ सैंपल, देखो आ गया इतना सैंपल, मतलब डिनोमिनेटर का वेट पता चल गया, ऑफ कॉपर ओर, और आप जानते ही हो कॉपर की बहुत सारी ओर होती है, तो कोई एक ओर ले ली उनने, contain 75 gram of pure copper, ये देखो यहां क्वेश्चन में ही दे रखा है इनने, तो percentagepurity is equal to 75 divided by sample का वेट कितना, 150 इंटू हंड्रेड, ये क्या आ गया 50%। इस तरीके से कभी कभी गिवन होगा, कभी नहीं दिया होगा, तो इस तरीके से निकालना है। क्वेश्चन पढ़ो, बता रहा हूं। What is the percentagepurity of sample of CaCO3 if 150 gram of sample gives out 44 gram of CO2 on heating? तो जो सैंपल में हीटिंग करानी है वो उस कंपाउंड की हीटिंग करानी है, ये जो कंपाउंड है, ठीक है।
CaO plus CO2, ठीक। अब आप मुझे बताओ अकॉर्डिंग टू stoichiometry, क्या अगर मैं बोलूं आपसे कि 100 ग्राम CaCO3 है, क्योंकि मॉलिक्यूलर वेट 100 ग्राम है, तो 100 ग्राम से CO2 कितनी बनती है, 44 ग्राम बन रही ना, 44 ग्राम, क्योंकि CO2 का वेट 44 है। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग डेटा ले लो, कितना चाहिए 44, बहुत बढ़िया, मजा आ गया। 44 इधर से ही बन रही थी और क्वेश्चन में भी उतनी ही दी है। इसका मतलब मुझे जो मैंने कैलकुलेट किया total mass of pure sample, pure तो सॉरी सैंपल नहीं, प्योर कंपाउंड कितना 100 ग्राम, तो percentagepurity में क्या लिखूंगा, मास ऑफ प्योर कंपाउंड 100, और सैंपल का तो ये दे रखा है, कहां गया ये 150 ग्राम, समझ गया बात को। तो 100 अपॉन 150 इंटू 100, 50 से डिवाइड कर दो, दो बाई तीन इंटू हंड्रेड, और ये आ गया दो सौ बाई तीन, sixty six point six seven, ठीक है, ये आ जाएगा 66.67%। समझ गए ना बात को कैसे लगाना है। percentagepurity क्या होता है, percentageyield क्या होता है, दोनों को फिर से रिवाइज करा रहा हूं। percentageyield में क्या होता है, actual yield divided by theoretical yield. Actual question में गिवन होती है, थ्योरेटिकल आप रिएक्शन से निकालते हो, ठीक है, प्रोडक्ट के लिए। वहां आप यील्ड को मास से या मोल से रिप्लेस कर सकते हो। क्लियर। जो आप निकालते हो थ्योरेटिकल यील्ड वो कैसे आएगी, या तो limiting reagent या stoichiometry, ये लगाते हो। दूसरा था percentagepurity, एक सैंपल है, सैंपल क्योंकि इंप्योर होता है, उसमें आपके पास प्योर कंपाउंड होगा और प्लस इंप्योरिटीज होंगी, तो जो कंपाउंड का वेट है उस पर्टिकुलर सैंपल में वो कितना है उसको हम बोलते हैं percentagepurity. या तो आप क्वेश्चन में गिवन होगा दोनों चीजें, नहीं दिया होगा तो आप stoichiometry या limiting reagent से निकाल सकते हो। समझ गए बात को। तो ये थे दो टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट थे ये, stoichiometry limiting reagent से कनेक्ट करते हुए ये दो टॉपिक हैं, percentagepurity और percentageyield. ठीक है, अच्छे से इसको कर लेना, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। इसको नोट कर लो फिर आगे चलें। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है हमारा POAC, जिसको बोलते हैं principle of atom conservation. Actual में ये जो POAC है ये law of conservation of mass पर बेस्ड है। आपको तो पता ही है किसी भी केमिकल रिएक्शन में क्या होता है, रिएक्टेंट का मास और प्रोडक्ट का मास क्या होता है, कंजर्व रहता है, मतलब सेम रहता है। जैसे अगर मैं एक रिएक्शन से आपको समझाऊं, जैसे CaCO3 लिखा है, ठीक है, तो CaCO3 से क्या बन रहा है, CaO plus CO2, अगर हीट करते तो ये बनता है। तो जितना मास लेफ्ट साइड होगा उतना ही राइट साइड होगा, इसी को law of conservation of mass बोलते हैं। जैसे यहाँ CaCO3 कितना है, मॉलिक्यूलर वेट बताओ कितना है इसका, 100 ग्राम होता है, ठीक है, आप निकाल सकते हो 40 प्लस 12 प्लस 16 इंटू थ्री, हंड्रेड होता है। और CaO कितना हो जाएगा, 40 प्लस 16, 56 ग्राम, और CO2 कितना, 12 प्लस 32 मतलब 44 ग्राम। अब जरा इन दोनों को ऐड कर दो, 56 प्लस 44 कितना, 100 ग्राम आ जाएगा अगर मैं इन दोनों को ऐड करूंगा तो। मींस दोनों तरफ मास क्या है, सेम है, मतलब मास कंजर्व है। इसको क्या बोलते हैं, law of conservation of mass. इसी पर ही बेस्ड है POAC। मतलब अगर मास कंजर्व है तो एटम भी कंजर्व होंगे, और एटम कंजर्व है तो एटम के मोल्स कंजर्व होंगे। मतलब number of moles of atoms, number of moles of atoms are conserved, ये है बेसिकली, है ना। अब इसको अप्लाई कैसे करना है आपको वो ध्यान से देखना। मैं एक रिएक्शन लिख रहा हूं KClO3, KClO3, इससे बन रहा है KCl plus O2, ठीक। पहली बात तो ये हम पढ़ क्यों रहे हैं POAC, हम stoichiometry से बचने के लिए POAC पढ़ते हैं। बचने के लिए क्या मतलब है यहां पर, कभी-कभी क्या होता है आप रिएक्शन बैलेंस नहीं कर पाओगे, ऐसा होगा कि आपसे रिएक्शन बैलेंस नहीं हो रही है, या आपका मन है कि भाई हमें रिएक्शन बैलेंस नहीं करनी, बिना रिएक्शन बैलेंस किए हुए मैं क्वेश्चन करूंगा stoichiometry वाले। तो अगर stoichiometry लगाते हो तो उसमें रिएक्शन को हम बैलेंस करते थे। यहां आप बिना रिएक्शन को बैलेंस किए हुए मोल, वेट, वॉल्यूम वगैरह सब निकाल सकते हो, जैसे हम stoichiometry के क्वेश्चन करते थे। विदाउट बैलेंसिंग होना चाहिए, अनबैलेंस रिएक्शन होनी चाहिए, ठीक है। तो जैसे ये रिएक्शन है, क्या ये बैलेंस है? नहीं है। क्यों? यहां तीन ऑक्सीजन है, यहां दो ऑक्सीजन है, तो ये रिएक्शन क्या है? अनबैलेंस्ड है, ठीक है, अनबैलेंस्ड रिएक्शन है। और अनबैलेंस्ड रिएक्शन के लिए ही POAC लगाते हैं। बैलेंस्ड अगर है, क्वेश्चन में बैलेंस दे रखी है तो आप stoichiometry से चलो। अगर आपको क्वेश्चन में रिएक्शन खुद लिखनी पड़ रही है तो आप POAC से भी कर सकते हो, stoichiometry से भी कर सकते हो। आपकी इच्छा है कि रिएक्शन को बैलेंस करके करें तो stoichiometry लगाना, और अगर बैलेंस नहीं करने की इच्छा हो या आपसे नहीं हो रही हो, मैं अभी क्वेश्चन दूंगा तो उसमें देखना आपसे रिएक्शन बैलेंस नहीं हो पाएगी, देखना अभी आप, है ना। तो अगर अनबैलेंस रिएक्शन है, बैलेंस ही नहीं हो पा रही हमसे, ठीक है, तो हम इस तरीके से करेंगे। कैसे, ध्यान से देखना। मैं क्या कर रहा हूं, मैं अप्लाई कर रहा हूं POAC for potassium. Atom wise लगाते हैं POAC, है ना, principle of atom conservation for potassium, POAC for potassium atom लगा रहे हैं। तो जितने मोल पोटेशियम एटम के इधर होंगे उतने ही मोल पोटेशियम एटम के इधर होना चाहिए। तो जरा मुझे एक बात बताओ, अगर मैं आपसे बोलूं वन मोल KClO3 है, कितना मोल? वन मोल KClO3 है, तो कितने मोल पोटेशियम के एटम है? एक मोल। अगर मैं आपसे बोलूं टू मोल KClO3 है तो कितने पोटेशियम के मोल होंगे? टू मोल। अगर मैं बोलूं दस मोल KClO3 है तो पोटेशियम के कितने मोल? दस मोल। अगर बीस मोल बोलूं तो कितने? बीस मोल। सौ बोलूं तो सौ मोल। इसका मतलब जितने मोल KClO3 उतना ही मोल क्या? पोटेशियम। मींस यहां पर लेफ्ट साइड में देखना तो क्या लिख रहा हूं, POAC फॉर पोटेशियम क्या लिखूंगा कि number of moles of potassium कहां पे, left side is equal to क्या होना चाहिए, number of moles of potassium क्या होना चाहिए, राइट साइड। मतलब रिएक्टेंट में जितना उतना ही प्रोडक्ट में होना चाहिए। तो अब यहां number of moles of potassium क्या लिखूंगा, ध्यान से देखना, यहां कितने पोटेशियम है, एक, तो one into moles of KClO3। ये समझ गए बात को, फिर से देखो, फिर से एम्फेसाइज करके बोल रहा हूं मैं, क्या है यहां पर KClO3 जो होता है उसमें एक पोटेशियम का एटम है, तो जितने मोल KClO3 होंगे उतना लिख दो और जितने यहां एटम लगे उससे मल्टीप्लाई कर दो। इधर बताओ, KCl अगर एक मोल है तो एक मोल पोटेशियम, दो मोल अगर KCl तो दो मोल पोटेशियम, सौ मोल KCl तो सौ मोल पोटेशियम। इसका मतलब यहां भी यही आएगा क्या, one into moles of KCl। ये मैंने किसके लिए अप्लाई कर दिया, POAC फॉर पोटेशियम एटम। समझ गए। आगे देखो क्लोरीन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, ध्यान से देखना जरा।
POAC, POAC for chlorine, तो मैं क्या लिखूंगा? मोल्स ऑफ क्लोरीन कहां पर? Left side is equal to moles of chlorine कहां लिखूंगा? राइट साइड, क्लोरीन एटम, ठीक है। तो यहां क्लोरीन कितने हैं? एक है, तो सेम वैसा ही बन जाएगा क्या? वन इंटू मोल्स ऑफ क्या? के सी एल ओ थ्री, और राइट साइड भी क्लोरीन एक ही है, तो यहां आएगा one into moles of K C L. अब आप ऑक्सीजन के लिए ध्यान देना, ठीक है, अब कहानी थोड़ी अलग समझ में आएगी आपको, देखना। POAC for oxygen atom, ध्यान से देखना जरा, क्या लिखूंगा? Moles of oxygen left side is equal to moles of oxygen कहां? राइट साइड, ठीक है। ध्यान से देखो, लेफ्ट साइड कितने ऑक्सीजन के एटम है? तीन, तो लिखूंगा three into moles of K C L O three. क्यों? अगर मैं आपसे बोलूं सौ मोल के सी एल ओ थ्री है तो कितना मोल ऑक्सीजन एटम है? तीन सौ, क्योंकि तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इधर कितने ऑक्सीजन है? दो, तो यहां लिखूंगा टू इंटू मोल्स ऑफ क्या? O two. मान लो यहां बीस मोल ओ टू है तो ऑक्सीजन एटम के मोल कितने होंगे? चालीस होंगे ना, तो ऐसा करना पड़ेगा, समझ गए। तो पोटेशियम के लिए कैसे लगाना है, क्लोरीन के लिए कैसे लगाना है और ऑक्सीजन के लिए कैसे लगाना है, मैंने तीनों एटम के लिए लगा के बता दी। हो सकता है आपको एक एटम के लिए लगाकर आंसर आ जाए, कोई दिक्कत नहीं, वो आप अपने हिसाब से न्यूमेरिकल में देखोगे। लगाना कैसे वो मैंने आपको बता दिया। अब इसको नोट करो, फिर मैं आपको दो न्यूमेरिकल कराता हूं POAC के, पूरा मतलब आपको समझ में आ जाएगा डिटेल में, ठीक है। नोट करो इसे। चलो तो आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक पर, हमारा empirical and molecular formula. Simple सा टॉपिक है, बहुत आसान है, आराम से समझ में भी आ जाएगा। ध्यान से देखना जरा। एम्पेरिकल फॉर्मूला क्या होता है इसके बारे में लिखेंगे। It express the simplest, simplest whole number ratio, whole number ratio of atoms in a molecule. किसी मॉलिक्यूल में सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो होता है ये। जैसे एग्जांपल से क्लियर समझ में आएगा, मान लो मेरे पास लिखा है एच टू ओ टू, ये क्या है? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, हाइड्रोजन परऑक्साइड है। तो इसका एम्पेरिकल फॉर्मूला मैं क्या लिखूंगा? एम्पेरिकल फॉर्मूला क्या बताएगा? सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो। आप इसको टू से डिवाइड कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। तो एम्पेरिकल फॉर्मूला क्या हो गया इसका? एच ओ हो गया। इस टाइप से हम बताते हैं। और देख लो, जैसे अगर लिखा है C six H twelve O six, C six H twelve O six, ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, ग्लूकोज या फ्रक्टोज का होता है मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, है ना। अगर मैं इसमें सिक्स से डिवाइड कर दूं तो क्या आ जाएगा? सी एच टू ओ। तो ये क्या होगा? Empirical formula. अगला देखना, अगर मेरे पास लिखा है सी सिक्स एच सिक्स, बेंजीन बोलते हैं इसको, सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है। तो अगर मैं इसमें सिक्स से डिवाइड कर दूं तो एम्पेरिकल फॉर्मूला क्या हो जाएगा? सी एच। मतलब सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो बताता है ये, ठीक है। जैसे मान लो लिखा है C two H two, टू से डिवाइड करो क्या आ जाएगा, सी एच। अरे ये क्या हो गया, इनका दोनों का सेम आ गया एम्पेरिकल फॉर्मूला। हाँ, एम्पेरिकल फॉर्मूला दो अलग-अलग मॉलिक्यूलर फॉर्मूले या अलग-अलग कंपाउंड का सेम हो सकता है। जैसे इसको बेंजीन बोलते हैं, इसको एसिटिलीन या इथाइन बोलते हैं, तो बेंजीन का भी एम्पेरिकल फॉर्मूला वही होता है जो एसिटिलीन या इथाइन का होता है। तो दो डिफरेंट मॉलिक्यूलर फॉर्मूले के एम्पेरिकल फॉर्मूले सेम हो सकते हैं, लेकिन एक पर्टिकुलर कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला अलग ही होता है, ठीक है। जैसे अगर अपन उसमें स्ट्रक्चर की बात करें, सपोज जैसे ये है C six H twelve O six, ठीक है, C six H twelve O six, ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ग्लूकोज का भी होता है और फ्रक्टोज का भी होता है। अब होता क्या है, इनमें अलग-अलग टाइप के फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं। फंक्शनल ग्रुप जैसे एल्डिहाइड, कीटोन वगैरह आपने क्लास टेंथ में भी पढ़ रखे थे, एल्कोहल वगैरह, ये सारे बहुत सारे। तो इसमें क्या होता है, C six H twelve O six में ग्लूकोज और फ्रक्टोज, ग्लूकोज एल्डिहाइड होता है, फ्रक्टोज कीटोन होता है, तो इनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होता है। मतलब दो अलग-अलग कंपाउंड के एम्पेरिकल फॉर्मूला भी सेम हो सकते हैं और दो पर्टिकुलर कंपाउंड अगर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला एक दिया है तो उसके दो कंपाउंड भी एग्जिस्ट कर सकते हैं। फिर से बोल रहा हूं, ध्यान से सुन लो। अगर कभी आपसे ऐसा बोला जाए क्या दो अलग-अलग कंपाउंड के एम्पेरिकल फॉर्मूले सेम हो सकते हैं, यस, ये आपके सामने एग्जांपल लिखा है। क्या दो अलग-अलग कंपाउंड के मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम हो सकते हैं? यस, ग्लूकोज फ्रक्टोज। तो दोनों चीजें हो सकती हैं, एम्पेरिकल फॉर्मूला भी सेम हो सकता है और मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी सेम हो सकता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में मॉलिक्यूलर फॉर्मूला डिफरेंट ही रहता है, ठीक है। तो आपको जो ध्यान रखना है वो क्या रखना है, बस ये ध्यान रखना दो डिफरेंट मॉलिक्यूलर फॉर्मूले के एम्पेरिकल फॉर्मूले सेम हो सकते हैं, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं मॉलिक्यूलर फॉर्मूले की तरफ। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या कहता है, it represents the, it represents the actual number of atoms, actual number of atoms in one molecule, in one molecule, ठीक है। जैसे मान लो मैं लिखता हूं C six H twelve O six, ठीक है, ग्लूकोज बोलो या फ्रक्टोज बोलो, तो C six H twelve O six जो मैंने लिखा है ये एक्चुअल नंबर ऑफ एटम बता रहा है कि कार्बन के छह हैं, बारह हाइड्रोजन के हैं और छह ऑक्सीजन के हैं। ये एक्चुअल नंबर ऑफ एटम बता रहा है। जैसे अगर मैं लिखता हूं यहां पर सी टू एच सिक्स, तो ये इथेन होता है, ये क्या बता रहा है, दो कार्बन के एटम है, छह हाइड्रोजन के एटम है। तो एक्चुअल फॉर्मूला जो होता है वो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ही बताता है आपको, मतलब एक्चुअल नंबर ऑफ एटम्स कौन बताता है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बताता है, ठीक है। अब अगर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला और एम्पेरिकल फॉर्मूला में रिलेशन बनाऊंगा तो molecular formula is equal to होता है n times empirical formula, where n is the natural number, ठीक है। यहां पर नेचुरल नंबर क्या हो सकता है, नेचुरल नंबर हो सकता है आपका one two three four and so on, इस टाइप से, ठीक है। तो अगर मैं n की वैल्यू निकालना भी चाहूं तो ये निकलती भी है, कैसे, molecular मॉलिक्यूलर फॉर्मूला वेट, कभी आपको अगर गिवन हो मॉलिक्यूलर फार्मूला वेट और एम्पेरिकल फार्मूला वेट तो आप एन निकाल सकते हो, है ना, एम्पेरिकल फार्मूला वेट। तो मॉलिक्यूलर फार्मूला वेट और एम्पेरिकल फार्मूला वेट का रेशियो होता है ये क्या, एन, ठीक है। तो ये बेसिक बेसिक सी चीजें थी, एम्पेरिकल फार्मूला क्या होता है और मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है, ठीक है। फिर से एक बार बोल रहा हूं, दो डिफरेंट कंपाउंड के मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम हो सकते हैं, एम्पेरिकल फॉर्मूले भी सेम हो सकते हैं। जैसे C six H twelve O six glucose का और फ्रक्टोज दोनों का मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है, और सी एच बेंजीन का और एसिटिलीन दोनों का एम्पेरिकल फार्मूला होता है, दोनों सेम हो सकते हैं। आप ध्यान क्या रखो, आप ये ध्यान रखो कि एम्पेरिकल फार्मूला डिफरेंट कंपाउंड के सेम हो सकते हैं, ठीक है। इसको नोट करेंगे और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। एम्पेरिकल फॉर्मूला किस तरीके से निकाला जाता है, बिल्कुल सेट प्रोसीजर होता है हर एक क्वेश्चन का, कैसे करना है एक बार मैं करके बता दूंगा, आप सारे क्वेश्चन उसी पैटर्न पे ही करने हैं आपको, ठीक है। नोट कर लो फिर बताता हूं। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं और ये समझ लेते हैं कि एम्पेरिकल फॉर्मूला और मॉलिक्यूलर फॉर्मूला कैसे आप निकालोगे, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, बिल्कुल सेट प्रोसीजर है, आपको हमेशा यही वाली टेबल बनानी है और यहां पर परसेंटेज दिए जाएंगे। क्वेश्चन में लिखा होगा कि परसेंटेज बाय वेट या सिर्फ परसेंटेज भी लिखा है तो भी हम उसको परसेंटेज बाय वेट कंसीडर कर लेते हैं कि कार्बन का भैया इतना है, हाइड्रोजन का इतना है, ऑक्सीजन का इतना है, या कोई भी एलिमेंट दे सकते हैं आपको। मैं तो आपको तीन एलिमेंट वाला करा रहा हूं, हो सकता है कभी दो एलिमेंट भी आए तो वो तो इससे भी आसान हो जाएगा। कभी अगर कार्बन और हाइड्रोजन का परसेंटेज दिया है और ऑक्सीजन का नहीं दिया है तो आप हंड्रेड में से माइनस करके निकाल लेंगे। मान लो ये नहीं दिया होता, सिर्फ यही दोनों दिए होते तो हम ये मान लेते हैं कि तीसरा एलिमेंट ऑक्सीजन होगा। कभी ऐसा अगर आप देखो क्वेश्चन तो अपनी तरफ से ऑक्सीजन मान के उसका परसेंटेज निकाल लेना। अभी क्वेश्चन में मुझे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन का परसेंटेज दे रखा है और मुझे मॉलिक्यूलर वेट बता रखा है कंपाउंड का एक सौ अठारह है, तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी निकालना है और इससे हम एम्पेरिकल फॉर्मूला भी निकालेंगे, दोनों चीजें निकालेंगे, ठीक है। ध्यान से देखना आप जरा, क्या लिखना है आपको, परसेंटेज बाय वेट गिवन है, एटॉमिक वेट बताओ कार्बन का कितना होता है, बारह, हाइड्रोजन का वन और ऑक्सीजन का सिक्सटीन, ये आपको पहले से याद होता है। Percentage by weight divided by atomic weight, तो एक तरीके से हम मोल निकाल रहे हैं या नंबर ऑफ एटम्स निकाल रहे हैं इस तरीके से। तो क्या आ रहा है ये 40.6 डिवाइडेड बाय 12, कितना आएगा ये 40.6 डिवाइडेड बाय 12 आप डिवाइड करोगे तो 3.3 आएगा, ठीक। 5 डिवाइडेड बाय 1 ये क्या आएगा आपका 5 आएगा। 54.4 डिवाइडेड बाय 16 ये क्या आएगा, ये नियरली 3.4 या 3.3 के आसपास आएगा। अब इनमें से सबसे छोटा कौन सा है वो बता दो, इन तीनों में से बताओ, इन तीनों में से सबसे छोटा 3.3 है। तो सिंपलेस्ट रेशियो कैसे निकालते हैं, जो छोटा है उसको सभी में डिवाइड दे देते हैं।
जो छोटा है उससे डिवाइड कर दो सभी में, ठीक है, उससे डिवाइड कर दो, तो five by three point three और ये three point four by three point three, ठीक है। ये कितना आ गया वन, और इसको भी मैं नियरली वन लिख सकता हूं। यहां क्या आएगा, यहां आएगा one point five, five by three point three, one point five के आसपास आता है। अब जरा ध्यान दो, ये तो सिंपलेस्ट रेशियो लिखा मैंने। अब सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो कैसे लिखोगे? ये 1.5 है, इसको होल नंबर बनाना है तो इसको मैं थ्री बाई टू लिख सकता हूं, क्या थ्री बाई टू। अब मैं इसमें टू से मल्टीप्लाई कर दूं, किसमें, इसमें करूंगा तो मुझे इनमें भी करना पड़ेगा, तो टू से मल्टीप्लाई कर दो इसमें, तो वन इंटू टू ये टू हो गया, three by two into two ये थ्री हो गया, और वन इंटू टू ये टू हो गया। अब ये जो सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो है यही आपको एम्पेरिकल फॉर्मूला देता है। ये क्या देता है आपको? Empirical formula. क्या आ गया बताओ? कार्बन कितने? दो, हाइड्रोजन कितने? तीन, ऑक्सीजन कितने? दो, इस तरीके से। समझ गए बात को? तो C two H three O two is the empirical formula of the compound. अब मुझे मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकालना है, तो मुझे एक बात बताओ, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हम ऐसे लिखते थे, empirical formula whole N, N times होता था ना, तो मैंने उसको वहां लिख दिया। अब ये जो एन निकालोगे वो कैसे निकालोगे? Molecular formula weight upon empirical formula weight. Molecular formula weight कितना है? 118 गिवन है क्वेश्चन में, और एम्पेरिकल फार्मूला वेट निकाल लो, बारह इंटू दो चौबीस, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस और बत्तीस, कितना हो गया? सत्ताईस और बत्तीस, सात दो नौ, फिफ्टी नाइन, ठीक है। और one one eight by fifty nine कितना हो गया? दो। तो एन की वैल्यू कितनी आ गई? टू आ गई। तो molecular formula is equal to empirical formula C two H three O two whole twice, मतलब molecular formula C four H six O four. ये है आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। हर एक क्वेश्चन जब कभी भी एम्पेरिकल और मॉलिक्यूलर फॉर्मूले का आपको दिखाई दे, सबसे पहले ये टेबल बनाओ और एम्पेरिकल फॉर्मूला निकालो। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि यहीं पर ही सिंपलेस्ट होल नंबर बन जाए, तो फिर यहां कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जो सिंपल रेशियो होगा वही सिंपलेस्ट होल नंबर। मान लो ऐसा आ जाता वन थ्री वन, तो हम सी वन यहां भी वन थ्री वन लिख देते, वो तो यहां वन पॉइंट फाइव आ रहा है, इसलिए हमें टू से मल्टीप्लाई करके लिखना पड़ रहा है। समझ गए बात को? तो बहुत आराम से इसको नोट करो और एक बार फिर से इसको देखो, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। नोट कर लो इसे। चलो अब आगे बढ़ते हैं, POAC के दो छोटे छोटे क्वेश्चन देख लो जरा ध्यान से, पढ़ो जरा क्वेश्चन क्या करें। 27.6 gram K two C O three was treated by a series of reagent. आपको रिएजेंट नहीं बताए क्या है। So as to convert all of its carbon to K two Z N three F E C N six whole twice. एक छोटा सा कंपाउंड दे रखा है। Find weight of product, molecular weight दे रखे हैं। मतलब आपसे ऐसा कुछ कह रहे हैं ये क्या कि K two C O three से आप क्या बना रहे हो, यहां कुछ रिएजेंट आपने डाले जिससे रिएक्शन हुई के टू सी you three की और उसने ये बना लिया। ध्यान से सुनना, उसने क्या करा, ये कंपाउंड बना लिया। अब ये कह रहे हैं कि सारा कार्बन कन्वर्ट हो गया, मतलब इन्होंने क्वेश्चन में बोल दिया कि कार्बन को कंजर्व कराना है, तो POAC for carbon atom, POAC for carbon, इधर क्या आएगा बताओ, 1 into moles of K two C O three, ऐसे ही लिखते थे POAC, is equal to यहां कार्बन कितने, 6 का डबल, क्योंकि सी एन सिक्स है ना, तो 6 कार्बन इधर, इसका डबल 12, 12 इंटू मोल्स ऑफ ये कंपाउंड जिसको मैं क्या बोल रहा हूं, प्रोडक्ट। ठीक, इधर मोल निकाल लो कैसे, 27.6 डिवाइडेड बाय 138, ठीक, वेट अपॉन मॉलिक्यूलर वेट, और 12 इंटू इसका वेट निकालना है और इसका मॉलिक्यूलर वेट 698 दे रखा है, तो ये वेट आप निकाल लो यहां से, तो यहां से वेट को सॉल्व करोगे तो ये 11.6 आएगा आपका। ठीक है, सॉल्व करके देख लेना। तो देखो आप कितना आसान हो गया क्वेश्चन, आपको ये कुछ नहीं पता था यहां पर कि क्या रिएजेंट डाला, कोई मतलब नहीं है। स्टार्टिंग मुझे पता था कि ये दिया है और इससे प्रोडक्ट क्या बना रहे हैं, ये बना रहे हैं, POAC लगा दिया, आंसर आ गया। सिमिलरली इस टाइप का क्वेश्चन देख लो, 0.32 moles of LiAlH4 in ether solution, ठीक है, ईथर क्या होता है, ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है, ठीक है, was placed in a flask and tertiary butyl alcohol उसमें मिला दिया। आपको ये मतलब नहीं है कि कौन सा, मतलब टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल क्या होता है, ठीक, बाकी मैं लिख देता हूं यहां पर अगर आपको याद रखना हो, C H three whole thrice carbon और ओ एच, जिसको बोलते हैं tertiary butyl alcohol, was added, the product is this. मतलब L I A L H four ने रिएजेंट के साथ रिएक्शन करी, L I A L H four ने रिएक्शन करी और क्या बना लिया, ये बना लिया। बीच के आपको मतलब नहीं है कि क्या रिएजेंट डाला है, ठीक है। अब क्या कह रहे हैं आपसे, लिथियम एटम कंजर्व है तो लिथियम के लिए POAC लगा दो, तो POAC फॉर लिथियम, लिथियम के लिए POAC लगा रहा हूं, यहां कितने लिथियम है, एक into moles of L I A L H four, और यहां कितने लिथियम है, यहां भी एक है, इंटू मोल्स ऑफ प्रोडक्ट, इस तरीके से, ठीक। L I L H four के मोल कितने दे रखे हैं, 0.32, और मोल्स ऑफ प्रोडक्ट कैसे, वेट लिखो प्रोडक्ट का अपॉन मॉलिक्यूलर वेट 254, और 254 को इसमें मल्टीप्लाई कर दो तो 81.28 ग्राम आएगा ये आंसर, ठीक है, मल्टीप्लाई करके देख लेना। तो इस तरीके से हम POAC को अप्लाई करते हैं, बहुत ईजी हो जाता है क्वेश्चन विदाउट रिएजेंट, मतलब विदाउट आपको ये पता हुए कि बीच में कुछ डाला है कि नहीं डाला है, क्या रिएक्शन हो रही है, आपको स्टार्टिंग और एंड का पता है, आपने क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। समझ गए बात को, नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले पार्ट पे चलते हैं। अगला पार्ट है हमारा कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स। होता क्या है, अपने पास सॉल्यूशन होता है, सॉल्यूशन में बनता कैसे सॉल्यूशन, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट से सॉल्यूशन बनता है। तो जब कभी भी हम सॉल्यूशन बनाते हैं क्या होता है हमारे पास, सॉल्यूट होता है, प्लस सॉल्यूशन होता है, सॉरी सॉल्वेंट होता है, तो इससे क्या बनता है, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट मिलकर क्या बनाते हैं, सॉल्यूशन बनाते हैं। तो इस सॉल्यूशन के लिए अलग-अलग टाइप के टर्म हम डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसमें स्टार्ट करने जा रहे हैं, number one concentration term is percentage weight by weight. अब ये परसेंटेज वेट बाय वेट का एक्चुअल मतलब क्या होता है ये समझ लो। जैसे सपोज ये ऐसा लिखा है X percent weight by weight H two S O four, तो आप इसको कैसे पढ़ोगे, ये टर्म पढ़ना सीख लो। इसको हम ऐसे पढ़ते हैं कि एक्स ग्राम सॉल्यूट, सॉल्यूट क्या है H two S O four, ठीक है, is present in, is present in hundred gram of solution. इसका मतलब यह है एक्स ग्राम सॉल्यूट प्रेजेंट है किसमें, हंड्रेड ग्राम सॉल्यूशन में। तो ये जो H two S O four है ये क्या है, ये है भाई साहब सॉल्यूट। क्या है ये, सॉल्यूट। तो सॉल्यूट कितना है एक्स ग्राम, सॉल्यूशन कितना है हंड्रेड ग्राम, तो सॉल्वेंट कितना होगा hundred minus x gram solvent होगा। ऐसा है। इसका मैं फॉर्मूला बना के भी लिख सकता हूं, क्या बनेगा अगर मैं लिखूं परसेंटेज वेट बाय वेट, तो percentage weight by weight is equal to weight of solute, weight of solute upon weight of solution, ठीक है, इंटू हंड्रेड। ये बन जाएगा फॉर्मूला किसका, परसेंटेज वेट बाय वेट का। अगर हमें कभी शॉर्ट फॉर्म में रिप्रेजेंट करना हो मुझे, तो मैं क्या लेता हूं, सॉल्यूट को बी लेता हूं और सॉल्वेंट को ए लेता हूं। तो ये ध्यान रखना, कभी अगर मैं बी लिख दूं तो वो सॉल्यूट है, ए लिख दूं तो वो सॉल्वेंट है, और ए प्लस बी लिख दूं या सॉल्यूशन भी लिख सकता हूं, मतलब ये सॉल्यूशन है, ठीक। चलो स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन भी साथ साथ करते जाएँगे। The weight of urea is nine in ninety gram solution is nine gram, मतलब यूरिया का वेट नाइंटी ग्राम सॉल्यूशन में नौ ग्राम है। इसका मतलब क्या है, ये वेट किसका है, सॉल्यूट का है, ठीक है। और ये जो वेट दिया है सॉल्यूशन का, मतलब ये वेट क्या है, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट का है, कितना, नाइंटी ग्राम, ठीक है। ये सॉल्यूट का कितना है, नाइन ग्राम। तो सीधा सीधा परसेंटेज वेट बाय वेट का फॉर्मूला लिखो, क्या आएगा, weight of solute upon weight of solution into क्या कर देंगे, हंड्रेड। तो ये कितना आ गया, जीरो से जीरो उड़ा दो, नौ से नौ उड़ा दो, टेन परसेंट, ठीक है। अब यहाँ हम एक चीज और डिस्कस करेंगे, टेम्परेचर डिपेंडेंट। देखो जहाँ कहीं भी वॉल्यूम टर्म आएगा तो वो टेम्परेचर डिपेंडेंट टर्म है, अगर नहीं आएगा तो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है, क्योंकि टेम्परेचर वॉल्यूम से रिलेट करता है, ठीक है। यहाँ कहीं वॉल्यूम टर्म आ रहा है क्या, नहीं आ रहा, वेट आ रहा है। इसका मतलब मैं यहाँ के क्या लिखूँगा, किस टाइप का टर्म है ये, टेम्परेचर इंडिपेंडेंट, ठीक है। तो इस तरीके से हम कॉन्सेंट्रेशन टर्म के बारे में भी लिखते जाएँगे, टेम्परेचर डिपेंडेंसी भी। फटाफट नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं।
चलो आगे बढ़ते हैं। सेकंड नंबर का कॉन्सेंट्रेशन टर्म है परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम, ठीक है। तो मैं यहां पर एडिट कर देता हूं, जो सेकंड नंबर पे आएगा वो आएगा परसेंटेज वेट बाय वेट, हटा के यहां क्या कर दो, वॉल्यूम। अब इसको कैसे डिफाइन करोगे, वेट अपॉन वॉल्यूम को। X gram solute is present in 100 M L कर दो बस, यहां पे पढ़ लो जरा एक बार क्या कह रहे हैं। वहां क्या था वेट बाय वेट में, X gram solute in 100 gram था, यहां क्या X gram solute in 100 M L हो गया। तो यहां भी मैं परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम कर देता हूं, तो ये हो गया परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम। यहां क्या कर दूं, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन कर दूं, लेकिन अब किसमें है ये वॉल्यूम, एम एल में आ गया, वेट तो ग्राम में ही होता है। एक क्वेश्चन देख लो, the weight of H two S O four in eighty M L solution is 8 gram, percentage weight by volume निकालना है, तो परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम क्या आएगा, वेट कितना है 8 और सॉल्यूशन का एम एल में वॉल्यूम रखना 80 इंटू हंड्रेड, तो ये कितना आ गया यहां पर 10% वेट बाय वॉल्यूम। अब बताओ इसमें वॉल्यूम टर्म आ रहा है क्या, बिल्कुल आ रहा है, तो ये टेम्परेचर क्या हो जाएगा, अब डिपेंडेंट हो जाएगा, टेम्परेचर डिपेंडेंट हो जाएगा, ठीक है। नोट करो फटाफट, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो तीसरे टाइप का कॉन्सेंट्रेशन टर्म इसी जैसा ही है, जैसा पीछे था ना percentage weight by weight, weight by volume, वैसे ही अगला कॉन्सेंट्रेशन टर्म है अपना वॉल्यूम बाय वॉल्यूम। देखना जरा ध्यान से, थर्ड नंबर पे मैं क्या करूं, परसेंटेज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, यहां क्या कर रहा हूं वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, यहां लिख रहा हूं वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, ठीक है। तो यहां क्या हो जाएगा, X M L H two S O four is present in hundred M L solution, ठीक है। यहां क्या कर दूं, वॉल्यूम बाय वॉल्यूम कर देता हूं मैं, तो यहां क्या आ जाएगा, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट, ठीक है। अब यहां ऊपर भी एम एल है, नीचे भी एम एल है, तो वो कट जाएगा, तो आप एम एल में रखो या लीटर में रखो, लेकिन बाय डेफिनेशन एम एल बोल रहे हैं तो अपन वही रख रहे हैं। एक क्वेश्चन देख लो, the weight of ethanol, ethanol नाम है इसका, है ना, in 50 M L solution is 25 M L, find percentage V by V. तो परसेंटेज वी बाई वी कैसे लिखोगे आप, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट कितना है 25, सॉल्यूशन का कितना है 50, इंटू क्या 100, 50 से काट दो दो बार, 50% आ जाएगा। बताओ टेम्परेचर डिपेंडेंट है कि इंडिपेंडेंट है, वॉल्यूम टर्म आ रहा है मतलब टेम्परेचर डिपेंडेंट है, तो percentage weight by weight independent होता है, बाकी के दोनों डिपेंडेंट होते हैं। फटाफट नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं। चलो तो जैसा कि हमने तीन टर्म पढ़ लिए, percentage weight by weight, weight by volume और वॉल्यूम बाय वॉल्यूम। अब अगला टर्म है हमारा फोर्थ नंबर पे molefraction. फोर्थ नंबर पर क्या है, molefraction. अब ये जो molefraction है ये क्या होता है, एक्चुअल में ये मोल का रेशियो है। molefraction को अगर आप डिफाइन करो तो किसी पर्टिकुलर कंपोनेंट के मोल, कंपोनेंट का मतलब या तो सॉल्यूट या सॉल्वेंट, उसके मोल न्यूमरेटर में रखो और टोटल मोल डिनोमिनेटर में रख दो, आ गया molefraction या मोल परसेंट। देखो तो molefraction का फॉर्मूला मैं क्या लिख रहा हूं, मैं ए के लिए लिख रहा हूं पहले molefraction, आ, इसको बोलते हैं अपन, देखो molefraction का सिंबल होता है एक्स जैसा लगता है लेकिन इसको काई बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, काई या चाई, ठीक है। इस सिंबल का मतलब है काई या चाई बोल दो, एक्स भी बोल सकते हो, एक्स जैसा लगता है ये, ठीक है। तो काई ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, N A upon N A plus N B. भाई अगर मुझे ए के molefraction चाहिए तो सॉल्यूशन में ए के कितने मोल हैं और डिवाइडेड बाय टोटल मोल कितने हैं, ऐसे ही करना पड़ेगा। अगला देखना जरा, अगर मैं लिखूं चाय बी तो चाय बी क्या आ जाएगा, N B upon N A plus N B. और अगर molefraction का सम कर दे तो दोनों चाय का सम कर दो तो क्या बन जाएगा, चाय A plus chi B is equal to, ये दोनों ऐड करोगे तो न्यूमरेटर कट जाएगा, मतलब क्या आ जाएगा आपका वन। तो molefraction का सम क्या होता है, वन होता है। ए को मैं सॉल्वेंट बोल रहा हूं, बी को सॉल्यूट बोल रहा हूं, और यूजुअली ऐसा रहता है कि जिसकी क्वांटिटी ज्यादा होती है तो वो सॉल्वेंट होता है, जिसकी क्वांटिटी कम तो वो सॉल्यूट होता है। चलो आगे बढ़ते हैं, न्यूमेरिकल देख लो कैसा होगा। 46 ग्राम क्या दे रखा आपको, इथेनॉल। इथेनॉल होता है C two H five O H, ठीक है। इसका मॉलिक्यूलर वेट निकाल लो जरा कितना आ रहा है मॉलिक्यूलर वेट, क्योंकि वेट दिया ना तो मोल निकालने पड़ेंगे हमें, मॉलिक्यूलर वेट की जरूरत पड़ेगी। 12 का डबल कितना हो गया 24, और 5 हाइड्रोजन और एक हाइड्रोजन 6, 30 और ऑक्सीजन का 16, मतलब 46 ग्राम होता है इसका मॉलिक्यूलर वेट। तो मैं क्या कर रहा हूं, इसका अमाउंट कम है इसका ज्यादा है, तो ये सॉल्यूट मान लिया मैंने बी और ये सॉल्वेंट हो गया ए, ठीक है। तो moles of solute N B ये कैसे निकालोगे, 46 divided by 46, weight upon molecular weight, क्या आ गया 1। इसी तरीके से N A is equal to 180 weight हो गया, अपॉन वाटर का तो याद है मॉलिक्यूलर वेट 18, तो एन ए हो गया कितना 10। अब मुझे निकालना है चाय बी निकाल लेते हैं, ठीक है। तो चाय बी क्या हो जाएगा, N B upon N A plus N B, मतलब molefraction ऑफ सॉल्यूट, तो 1 अपॉन वन प्लस टेन, तो ये क्या आ गया 1 अपॉन इलेवन। इस तरीके से बहुत आसान होता है। अगर मुझे चाहिए निकालना है तो मैं ऐसे नहीं लिखूंगा, मैं क्या करूंगा 1 में से माइनस कर दूंगा ना, क्यों, दोनों का सम क्या है 1 है, तो एक का अगर आ गया तो दूसरे का निकालना है तो 1 में से माइनस कर दो, तो ये कितना आ जाएगा टेन बाय इलेवन। इस तरीके से सॉल्व करेंगे अपन क्वेश्चन। अच्छा बताओ टेम्परेचर डिपेंडेंट है कि इंडिपेंडेंट है? एक्चुअल में ये मोल का रेशियो है, मोल में वॉल्यूम टर्म तो आता नहीं है, इसका मतलब टेम्परेचर इंडिपेंडेंट, ठीक है। तो molefraction क्या होता है, टेम्परेचर इंडिपेंडेंट, ठीक, नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है हमारा molarity, ठीक है, तोतला होता है ये molarity. तो molarity को रिप्रेजेंट करते हैं हम स्मॉल एम से, किससे, स्मॉल एम से। और ये कैसे डिफाइन करते हैं, हम बोलते हैं the number of, the number of moles of solute, the number of moles of solute present in, present in 1 KG of the solvent, 1 KG of the solvent. मतलब सॉल्वेंट का अगर 1 केजी हो तो सॉल्यूट के मोल कितने हो उसको हम molarity बोलते हैं। तो फॉर्मूला कैसा बन गया? फॉर्मूला बन गया small M is equal to moles of solute divided by weight of solvent, किसमें? केजी में। ठीक है, तो ये ध्यान रखना आप। क्या लिखा मैंने? एनबी का मतलब क्या हो गया? Moles of solute. W A का मतलब क्या हो गया? वेट ऑफ सॉल्वेंट, लेकिन किसमें? केजी में। ठीक, ये ध्यान रखना। न्यूमेरिकल देखो कैसा होगा। अच्छा न्यूमेरिकल होता है, ध्यान से देखना जरा, क्योंकि इसमें एक कॉन्सेंट्रेशन टर्म देके दूसरा निकलवा रहे हैं। 49% वेट बाय वेट को ओपन करके लिख दो फटाफट से, क्या होगा? 49% W by W H two S O four का मतलब क्या है? इसका मतलब है 49 gram H two S O four is present in, is present in 100 gram of solution. इसका मतलब यही हुआ, ऐसे ही ओपन करते थे अपन। इससे क्या हुआ, अगर आप टर्म ओपन करना जानते हो ना, मतलब आधा काम आपका हो गया, आधा क्वेश्चन आपने बना लिया। क्यों? आपको इसमें दो इंफॉर्मेशन मिल जाती है। क्या? एक तो तुम्हें क्या पता चल गया, वेट ऑफ सॉल्यूट, तो यहां से तुम क्या निकाल लोगे, मोल्स ऑफ सॉल्यूट। कितने? 49 अपॉन मॉलिक्यूलर वेट क्या होता है एच टू एस ओ फोर का, 98, मतलब ये तो आ गया भाई साहब वन बाई टू। यहां क्या लिखा है, ये लिखा है weight of solution. Weight of solution कितना लिखा है, 100 लिखा है, सही है। तो मैं वेट ऑफ सॉल्यूट निकाल लूं, सॉल्यूशन में से, सॉरी वेट ऑफ सॉल्वेंट निकाल लूं, वेट ऑफ सॉल्वेंट, तो वेट ऑफ सॉल्वेंट क्या आएगा, 100 में से सॉल्यूट का वेट माइनस कर दो, कितना, 49, तो ये कितना आ गया, 51 ग्राम। लेकिन सॉल्वेंट का वेट केजी में चाहिए तो ग्राम से केजी में कन्वर्ट कर दिया मैंने 10 की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करके। बस मोल पता चल गए, वेट पता चल गया, आपका क्या आ गया, molarity आ गई। तो molality small M is equal to moles divided by weight, 51 into ten की पावर माइनस थ्री, टेन की पावर माइनस थ्री ऊपर ले जाओ तो 1000 डिवाइडेड बाय 51 इंटू टू हो जाएगा 102, तो ये आएगा अप्रोक्सीमेटली 9.8 के आसपास। ठीक है, तो सॉल्यूशन क्या बोलोगे, 49% वेट बाय वेट एच टू एस ओ फोर के लिए अगर molarity बोलूंगा तो बोलूंगा 9.8 मोलल H two S O four solution है। समझ गए बात को? टेम्परेचर की डिपेंडेंसी लिख लो फटाफट से। क्या इसके फॉर्मूले में वॉल्यूम टर्म आ रहा है? नहीं आ रहा है, इसका मतलब टेम्परेचर इंडिपेंडेंट। ठीक है, तो ये क्या हो गया, टेम्परेचर इंडिपेंडेंट। ठीक है, इस तरीके से आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे इसके। नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं।
अगला कॉन्सेंट्रेशन टर्म है हमारा molarity कैपिटल एम, ठीक है। molarity का बड़ा भाई है ये molarity, छोटा भाई तोतला होता है, ये नहीं होता। तो molarity जो है कैपिटल एम, उसको कैसे डिफाइन करते हैं, ध्यान से लिखना definition. The number of moles of, the number of moles of solute, the number of moles of solute present in 1 litre of the solution. मतलब एक लीटर सॉल्यूशन में कितने मोल सॉल्यूट के प्रेजेंट है उसको molarity बोलते हैं। फॉर्मूला बनेगा इसका क्या, molarity is equal to moles of solute divide by volume of solution, किसमें, लीटर्स में, इस तरीके से, ठीक है। Moles divided by volume in litre. Question देखो जरा, find molarity of 49% weight by volume H three P O four. Open करके लिखो जरा, 49% वेट बाय वॉल्यूम H3PO4 का एक्चुअल मतलब क्या है? इसका मतलब है 49 gram H3PO4 is present in, is present in 100 ml of the solution. यही बोलूंगा मैं, परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम, ऐसे ही ओपन करना सिखाया था मैंने। अब ये जो 49 ग्राम लिखा है ना, ये, ये क्या है? ये है तुम्हारे पास वेट ऑफ सॉल्यूट, और ये क्या है? ये है वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, ठीक। कितना कितना है? वेट ऑफ सॉल्यूट डब्ल्यू बी हो गया आपका कितना, 49। तो यहां से तुम मोल्स निकाल सकते हो, 49 डिवाइड बाय H3PO4 का मॉलिक्यूलर वेट निकाल लो, 3 प्लस 31 34 और 16 इंटू 4 64 प्लस 34 4 4 8 98, ठीक है। तो 49 बाय 98, तो ये आ गया 1 बाई 2। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन कितना, 100 एम एल है, इसको लीटर में कन्वर्ट करो तो 100 इंटू 10 की पावर क्या, माइनस थ्री क्या बोल दूं, लीटर, मतलब 0.1 लीटर, सही है। एम एल से लीटर में आ गए अपन। मोल पता चल गए, वॉल्यूम पता चल गए, आंसर आ गया आपका। देखो molarity big M is equal to moles of solute divide by volume of solution in litres. तो ये आ गया टेन बाई टू, पॉइंट को हटा के ऊपर 10 आ गया ना, तो 5 मोलर आ गया। टेम्परेचर डिपेंडेंसी बताओ जरा, क्या इसमें वॉल्यूम टर्म आ रहा है फॉर्मूले में? यस आ रहा है, मतलब टेम्परेचर डिपेंडेंट है। तो क्या हो गया ये, टेम्परेचर डिपेंडेंट, ठीक है, डिपेंडेंट, टेम्परेचर डिपेंडेंट हो गया, ठीक। समझ गए बात को, नोट करो molarity, फिर आगे बढ़ते हैं।